बोलेगा नाच, तो सब लोग टेबल पे नाचेंगे। वो बोलेगा बैठ जा, सब लोग चुपचाप बैठ जाएँगे।
भारत के खिलाफ जहर उगलने वाले पाकिस्तान के आर्मी चीफ असीम मुनीर जैसे ही ब्रिटेन पहुँचे, उससे ठीक पहले ब्रिटेन में भारतीय मूल के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने एक धमाकेदार बयान दे दिया।
हम कभी नहीं हारेंगे, हमारा मुल्क कलमा पढ़ के बना था। पता नहीं क्या झूठ बोलते हैं अपने लोगों से यार। This is Lahori Churan pro max.
नाज़रीन, जम्मू कश्मीर के लिए पैंतीस हजार पाँच सौ इक्यासी करोड़ का बजट अनाउंस किया गया है इंडिया की सरकार की जानिब से। जम्मू कश्मीर के ताजर और कारोबारी तबके के लोग इस बजट को लेकर बहुत ज़्यादा खुश हैं। उसके बरक्स अगर हम बात करें पाकिस्तान के पास जो कश्मीर है, जिसे हम आज़ाद कश्मीर कहते हैं, तो आज़ाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर अक्सर ये गिला करते हुए नजर आए हैं कि कश्मीर को उसका पूरा बजट नहीं दिया जाता।
पाकिस्तान में चर्चा काफ़ी तेज़ है कि भारत में सिर्फ और सिर्फ कश्मीर की हम बात करें तो कश्मीर के बारे में पाकिस्तानियों ने पिछहत्तर सालों में कुछ सुना है तो वो यही सुना है कि बहुत ही ज़्यादा जुल्म किया है भारत की सरकारों ने। इसमें वो सरकारें भी थीं जिन्होंने पाकिस्तान के ऊपर बेइंतहा सारी अपनी दृष्टि फैलाई, पाकिस्तान के दोस्ती के लिए क्या-क्या नहीं किया, पाकिस्तान को हम कह लें कि उनके पटाने के लिए क्या-क्या नहीं किया, सब कुछ किया। उसके बाद भी पाकिस्तानी नेताओं ने ऐसी इमेज दिखाई कि भारत सरकार ने वहाँ पे जुल्म उठा रखा है। जब जब बीजेपी की सरकार बनी, चाहे वो अटल जी की बनी हो, चाहे इधर मोदी जी की सरकार बनी हो, तब तो एकदम हद पार हो गई। तब तो कोई भी पाकिस्तानी, हर पाकिस्तानी को लगता है कि हर दिन हजारों लाशें जो है वो भारत सरकार और कश्मीर के अंदर, भारत कश्मीर के अंदर गिरा रही है। असलियत क्या है, खबर सुनते हैं तो ज़्यादा डेवलपमेंट हो रहा है तो उन्हीं की जो है वो नींद उड़ जाती है।
दर दर की ठोकरें खा रहे पाकिस्तान के आर्मी चीफ ऐसे समय पर ब्रिटेन पहुँचे हैं जब ऋषि सुनक को सत्ता में आए सौ दिन पूरे हो चुके हैं। पाकिस्तान के आर्मी चीफ मन बनाकर आए थे कि चाहे उनका देश डूब ही क्यों न जाए, लेकिन वो कश्मीर का मुद्दा जरूर उठाएँगे। हो सकता है वो इस मुद्दे को उठाए भी, लेकिन कश्मीर का रोना रोने से पहले ही ऋषि सुनक का एक बयान सुनकर वो सदमे में जरूर आ जाएँगे। ऋषि सुनक ने कहा कि मेरे लिए असल में मेरा काम ही मेरा कर्तव्य है। हिंदुइज्म में कॉन्सेप्ट है जिसे धर्म कहा जाता है, जिसका मतलब कर्तव्य से ही है, और मुश्किल समय में ब्रिटेन को बचाना मेरा कर्तव्य है। मेरी परवरिश इसी तरह से हुई है। क्या ऋषि सुनक को नहीं पता होगा कि पाकिस्तान में किस तरह से हिंदुओं पर अत्याचार किए जा रहे हैं, किस तरह से मंदिरों को तोड़ा जा रहा है? अब पाकिस्तान के आर्मी चीफ को यही ख्याल खाए जा रहा होगा कि उन्हें कश्मीर का जिक्र भारतीय मूल के प्रधानमंत्री के सामने करना होगा, जो हिंदू धर्म के मार्ग पर चल रहा है।
अच्छा, कल ये so called Kashmir solidarity day था ना, जो पाँच फरवरी को रोज पाकिस्तानी मनाते हैं, एक दूसरे से झूठ बोलते हैं, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीरियों से नाता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। करा इन्होंने कख नहीं, इन भाइयों ने कख नहीं करा। खुद जो इन्होंने ऑक्यूपाई कर रखा है कश्मीर, जिसको आजाद कश्मीर बोलते हैं, वहाँ पे एयरपोर्ट छोड़ दीजिए, वहाँ पे ढंग का रेलवे स्टेशन छोड़ दीजिए, ढंग का बस स्टैंड नहीं है।
ठीक है, वहाँ पे ढंग के स्कूल और कॉलेजेस नहीं है। ये कहता है कुछ समय पहले, कुछ समय पहले कुछ लोग आ, स्पीकर के चेंबर में मैं बैठा हुआ था, शहबाज शरीफ बोल रहा है, स्पीकर के चेंबर में मैं बैठा हुआ था और कुछ लोग आए और उन्होंने मेरे कान में बोला कि जनाब अली, 20 साल के लिए कश्मीर इश्यू को फ्रीज करने की एक साजिश है। है जी, कश्मीर इश्यू को फ्रीज करने की साजिश है और इससे बड़ा जुल्म कश्मीरियों के साथ नहीं हो सकता। आईएमएफ जो है ना, इस्लामाबाद में बैठा है, इनके कपड़े उतार रहा है, इनके कपड़े उतार रहा है आईएमएफ। आईएमएफ पाकिस्तान के साथ वो कर रहा है कि मतलब खाल उतार दो इनकी शरीर की। वो कह रहा है कि यार जो तुमने चोरियाँ करी है ना, जो तुम चोरियाँ करते हो, जो तुमने डाके डाले हैं, लाओ तो जरा। तो पाकिस्तानी क्या कहते हैं, नहीं यार देखो सबका चेक कर लो, लेकिन जो हमारे फौजी हैं उनका मत चेक करो और हमारे जो जज हैं उनका मत चेक। अब कह रहा उनका मत चेक करना, मैं बता रहा हूं आईएमएफ से मैं बोलता हूं कि सिर्फ इनके फौजियों का चेक करो, ये जज वज छोड़ो, ये सब बच्चे हैं ये जज वहां के, फौजियों का चेक करो। मैं बता रहा हूं इनके फौजियों के पास इतना पैसा है, इतने असासे हैं, इतने एसेट्स हैं इनके फौजियों के पास कि पाकिस्तान का जो डेट है इंटरनल एक्सटर्नल वो छूट जाएगा, खत्म हो जाएगा, इतने पैसे इनके पास। लेकिन ये लोग क्या करते हैं, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। कल भी इन्होंने यही ड्रामा करा। अच्छा, इनकी सुनता कोई नहीं है।
की जो है वो बहुत ज़्यादा और यहाँ कम है तो यहाँ आप जो ये गाड़ियों के आपको हर तरफ लश, लौ लश्कर नज़र आ रहे हैं तो ये तरक्की ही है। लेकिन प्रॉब्लम हर जगह पे सेम है। वहाँ भी प्रॉब्लम यही है कि तरक्की एक ख़ास तबके के पास है।
ये बर्बाद नहीं होगा, ये आबाद ही रहेगा, ये शाद बाग है।
सही।
पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पे बना है, इसे कोई तबाह बर्बाद नहीं कर सकता। सत्तर साल से कर रहे हैं ना, लेकिन उनकी पूरी नहीं पड़ी।
ख्याल में दोनों सेम सेम ही हैं।
अच्छा।
वहाँ पे कुछ और किस्म के प्रॉब्लम्स हैं, यहाँ कुछ और किस्म के प्रॉब्लम्स हैं। मैं मैं आपको ये बात क्लियर कट कह रहा हूँ, प्रॉब्लम्स हैं गरीबों के लिए। ला कानूनियत वहाँ भी वैसे ही है, यहाँ भी वैसे ही है। तो ज़ाहिर अगर किसी को आप इंसेंटिव देंगे तो वो खुश तो होगा ना। लेकिन ऐलान सुन के तो हम लोग भी बड़े खुश होते हैं कि ये ऐलान हो गया है, ये ऐसे हो गया, लेकिन उसके प्रैक्टिकली देखना पड़ेगा कि आगे उसमें क्या होता है।
अपनी आज़ादी के लिए। ये लोग देखते हैं कि शायद जैसे 500 साल पहले कहते थे कि कूड़ा उठाने वाला कोई आएगा, कोई ऊपर से ही आएगा, आज भी उसी का इंतज़ार कर रहे हैं। खुद से कुछ नहीं करना इन्होंने, ये अपने आप में ही आज़ाद नहीं है।
आज ये लहदा लहदा हुआ है। इंशाअल्लाह जब हमारे अंदर यकजहती होगी, इत्तेफाक होगा, ईमान की रोशनी आएगी, इंशाअल्लाह ताला ये कश्मीर हमारा होगा, ये इंडिया भी हमारा है।
अच्छा।
लेकिन मीन्स वहाँ की गलियों में आप जाकर देखें, उनके जो मसाइल हैं आप उनको जाकर देखें तो वहाँ के गरीब के मसाइल भी वही हैं जो हमारे गरीब के मसाइल।
मैं ये अपने जो है ना वो।
सौदे बेच रहे हैं। इंसानियत का जो भी दोस्त है ना, उसे कहते हैं मोदी। मोदी भी एक इंसान है ना, वो अपने मज़हब पे, हम अपने मज़हब पे हैं, वो हमें काफिर कह रहे हैं, हम उसे काफिर कह रहे हैं। लेकिन बात ये है कि ये नहीं है, हमारे जो जहन है ना उनमें गंदगी है।
हम अच्छा सरवाइव कर रहे थे, वो नहीं कर पाए इंडिया उस तरफ, तो उनके हिसाब से बेहतरीन बजट है। जैसे वहाँ लॉकडाउन लगा हुआ है, अगर वो लॉकडाउन खुलता है तो उनके लिए बेहतरीन पैकेज है, वो सरवाइव कर जाएंगे हमारी बनिस्बत।
ये भी हमारे भाई हैं, इंडिया वाले ही हमारे भाई हैं।
ऐसा है कि यहाँ हमारी जो अशराफिया है वो दिन ब दिन ज़ालिम से ज़ालिम तर होती जा रही है और ये एक बुरी बात है, वरना रोटी का कभी भी ऐसा प्रॉब्लम नहीं रहा। साल पहले यहाँ बहुत अच्छे हालात थे।
ऐसी कोई बात नहीं है, ये अपनी सियासत चमका रहे हैं मोदी का यार फलान, ऐसी कोई बात नहीं है। हम अगर वो इंसानों की तरह हमें मिले, हम भी, वो भी हमारे भाई हैं। ये हिंदुस्तान पाकिस्तान एक ही खिता था, एक ही मुल्क था, ठीक है ना।
किसी और के दरवाजे के आगे पार करते हैं, जंगो जदल शुरू हो जाती है। तो मैं ये समझता हूँ कि ऐसा कतन नहीं है कि पाकिस्तान में तरक्की नहीं है, लेकिन तरक्की है, पाकिस्तान में भी है, इंडिया में ही है, लेकिन एक ख़ास तबके से ऊपर ऊपर है।
ज़ाहिर बात है, जान बचाना जो है ना वो फ़र्ज़ है। अब जो जिस वो ज़िंदगी गुजार रहे हैं, पाकिस्तान ने क्या किया उसके लिए? मैंने आपको पहली अर्ज़ किया है कि इन्होंने बांग्लादेश दे दी है, ये आज़ाद कश्मीरी की बात ये सियासत कर रहे हैं, ये लोग भी करते हैं। पहले अपने आप को ना दुरुस्त कर ले, बस मेरा बार बार यही।
देखें, एक्चुअली अगर किया गया है तो अच्छी बात है, लेकिन मेरे तो इल्म में ये बात नहीं। There must be some source जिससे पता, क्योंकि देखें वो हुकूमत प्रोपोगंडा भी करती है।
कब्जियाई ज़मीन होती है वहाँ पर पक्का कंस्ट्रक्शन नहीं होते हैं। आप देखो अगर कोई जो है पक्की दुकान है उसमें हमारा वो एक एक छोटी छोटी बारीकी के भी पैसा लगाएगा, जिसको पता है कच्ची दुकान है, कल को यहाँ पे बुलडोजर चलेगा, तोड़ी जाएगी, जिसकी है वो सरकारी ज़मीन फॉर एग्जाम्पल बनी तो कल को टूटेगा, अतिक्रमण होगा, वो उस पर उतना पैसा नहीं लगाता। पाकिस्तान में भी हुआ, जब उनको पता है कि आज नहीं तो कल हम कितना ही गाना गा लें, पिछहत्तर सालों से उनको पता है कभी ना कभी कश्मीर को पूरा का पूरा भारत ले ही जाएगा। उससे बेहतर है कि उस पर इतने ज़्यादा डेवलपमेंट करो ही ना कि हमको कल को नुकसान हो। अब ये जैसे ये कहानी है, जैसे हमने देखा ना, ये पीओके के चीफ मिनिस्टर रो, रोते धाते हुए कहते रहते हैं कि हमको तो पैसा नहीं मिल रहा, पैसा नहीं मिल रहा। वहाँ पे कहीं ना कहीं वो चीज़ जेन्युइन है कि पैसा नहीं मिल रहा, वो आपको नजर आएगी वो चीज़ वहाँ पे कि डेवलपमेंट नहीं है। अब यहाँ पे एक चीज़ को और भी देखनी पड़ेगी, भारत में भी कई सारी राज्य सरकारें हैं, विशेष तौर पे वो राज्य सरकारें जहाँ पर बीजेपी नंबर टू की पार्टी है या फिर इमर्ज कर रही है, वहाँ पर बराबर हमको ऐसी बातें जो हैं वो सुनने को मिलती रहती हैं। चाहे हम पंजाब की सरकार से देखें, चाहे हम पश्चिम बंगाल की सरकार से देखें, चाहे हम तमिलनाडु की और तेलंगाना की सरकार से, ये कुछ ऐसे राज्य हैं जहाँ से बराबर आवाज़ें उठती रहती हैं। और कुछ राज्यों में तो इतनी ज़्यादा स्थिति खराब है, खासतौर पर दक्षिण भारत के जो दो राज्यों की बात करी, यहाँ पे इतनी ज़्यादा खराब स्थिति है कि बाकायदा चीफ मिनिस्टर तक कहते हैं कि हम ढाई रुपये भेजते हैं दिल्ली को as a tax, as a बाकी सब चीज़ें, हमको एक रुपया पलट के आता है। देश ऐसे ही चलते हैं। किसी भी देश में आपको अगर आप ढाई भेज के आपको उम्मीद करो आप तीन पलट के आएगा, चार पलट के आएगा, ढाई भी पलट के आ जाएगा, तो ऐसा नहीं होता है। किसी भी राज्य को, किसी भी राज्य के साथ में आप देख लो, ऐसा नहीं होता है जिसको वो एक रुपये देता हो और उसको बदले में दो रुपये मिलते हो। वो टैक्स भेजता हो फॉर एग्जाम्पल हज़ार करोड़ और उसको सेंटर भेजता हो दो हज़ार करोड़, ऐसा नहीं होता है। सेंटर के अपने खर्चे हैं, सेंटर को फौज भी चलानी है, सेंटर को पेंशन भी देनी है, सेंटर को सब कुछ करना है, तो सेंटर के खर्चे हैं। अब वहाँ पे ये बरगलाने वाली बातें इस तरीके के जो पब्लिक समझती नहीं, समझदार नहीं, उसको ये बेवकूफ़ बनाने वाली बातें हैं कि देखो हमारे साथ में गलत हो रहा है। हाँ, सबके साथ में ऐसे ही होता है। कुछ राज्य ज़रूर ऐसे हैं जहाँ पर डेवलपमेंट के लिए सरकार ज़्यादा पैसे झोंकती है, जैसे अंडमान निकोबार है, इतना ज़्यादा वहाँ से रेवेन्यू नहीं आता है भारत को, लेकिन अभी वहाँ पर भारत सरकार निवेश कर रही है, वो ज़िंदगी भर नहीं करती रहेगी, पचास साल सौ साल नहीं करती रहेगी वहाँ पे। किसी भी राज्य को पिछले पिछहत्तर सालों में ऐसा नहीं हुआ है कि बराबर जितना वहाँ से टैक्स आ रहा है उससे ज़्यादा दिया गया हो। कुछ एक छुटपुट टाइम के लिए वहाँ पे कुछ ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर, कश्मीर का हम देख लें, कश्मीर में इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है इसलिए वहाँ पे इन्वेस्ट हो रहा है ना, पिछहत्तर साल से हो रहा है ना आगे होता रहेगा, ये कुछ सालों में ये मामला खत्म हो जाएगा, फिर वो कमा के देने लगेगा सेंटर को, तब वहाँ पे वो स्थिति हो जाएगी कि वो दो भेजेंगे तो वापस वहाँ पे एक जाएगा। तो ऐसे ही देश चलते हैं। लेकिन कुछ हमारे राजनेता भारत में भी ऐसे हैं जो पब्लिक को बरगलाने के लिए, और पब्लिक भड़क भी जाती है इस बात पे कि लो हम तो यहाँ से भेज रहे हैं ढाई रुपए टैक्स में, हमको तो लौट के एक ही रुपए आ रहा है। तो भाई ऐसे ही देश चलते हैं। अगर आप सोचो कि जितना भेज दो तो फिर सरकार कैसे चलेगी, फिर तो सरकार आपकी कमजोर हो जाएगी। जब सरकार आपकी कमजोर हो जाएगी तब जैसी स्थिति आज पाकिस्तान में है ना वो ही हो जाएगी। जब सरकार कमजोर होती है तो एक जो देश को बाइंडिंग पावर सरकार के पास में है भारत के, वो खत्म हो जाएगी। अगर ऐसा होता है तो तब क्या होगा, हर कोई फिर अपने आप माफिया बन जाएगा। जिसका जो मन आ रहा है, पाकिस्तान में महंगाई बढ़ने की जो वजह है ना ये कि जिसका जो मन आ रहा है वो उस पर दाम बेच रहा है, उसका मान लो बादशाह हो गया, माफिया हो गया। मेडिकल स्टोर वाला भी माफिया है, स्कूल वाला भी माफिया है, पेट्रोल पंप वाला भी माफिया है, सब सब छोटे छोटे माफिया हैं, स्ट्रीट क्राइम बढ़ जाता है। तो इसीलिए सत्ता को मजबूत रहना तो सत्ता के पास में पैसा होना चाहिए। ये चीज़ कई ऐसे जो टुटपुंजी राजनेता हैं उनको समझनी चाहिए।